हेलो, गुड मॉर्निंग बेटा। बेटा I am your maths teacher Shalini ma'am. बेटा आज मैं आपको chapter measure of length exercise sixteen A, ठीक है बेटा, जिन बच्चों के पास बुक है ओपन योर बुक बेटा एंड एक्सरसाइज योर बेटा सिक्सटीन ए, ठीक है बेटा। तो बेटा आज आपका जो टॉपिक है वो है change into centimetres, change into centimetres, ठीक है बेटा। आपको यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन में थ्री मीटर दे रखा है, क्या दे रखा है, थ्री मीटर दे रखा है। तो आपको इसको चेंज करना है, कन्वर्ट करना है, किसमें, सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है, इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है, ठीक है बेटा। तो देखिए सबसे पहले कि we know that, we know that one metre कितना होता है बेटा, हंड्रेड सेंटीमीटर। ओके बेटा, आपको मैंने पहले भी बताया था जब आपको मैंने डेफिनेशंस लिखवाई थी कि वन मीटर इक्वल बाय कितना होता है, हंड्रेड सेंटीमीटर, ठीक है बेटा। तो जब हम मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करते हैं तो टू चेंज इनटू सेंटीमीटर, यानी कि टू चेंज एम, एम का मतलब मीटर, इनटू सी एम, यानी कि जब हम मीटर को सेंटीमीटर में चेंज करते हैं तो वही मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। तो किससे मल्टीप्लाई करते हैं, हंड्रेड से, क्योंकि वन मीटर में कितने होते हैं, हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं। तो यहाँ पे आपके पास क्या है, थ्री मीटर्स, तो यहाँ लिखेंगे हम थ्री मीटर, तो थ्री इंटू हंड्रेड, क्या करा हमने, इसको मल्टीप्लाई करा, थ्री इंटू हंड्रेड, यहाँ पे पीछे लगा देंगे बेटा हम सी एम, ठीक है, यानी कि सेंटीमीटर के हम कि हमने इसके क्या बनाने हैं, सेंटीमीटर बनाने हैं, हमने इसके क्या बनाने हैं, सेंटीमीटर। तो थ्री को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर यहाँ पे आएगा थ्री हंड्रेड, ठीक है बेटा। और ये थ्री हंड्रेड क्या बन जाएंगे आपके सेंटीमीटर। ओके बेटा, और जस्ट आपका जो आंसर है वो आ जाएगा थ्री हंड्रेड सेंटीमीटर। ये तो आपका सिंपल मेथड हो गया, सिर्फ मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने का, चेंज करने का। उसके बाद बेटा आपको फाइव मीटर दे रखा है क्वेश्चन नंबर टू में, five metre ninety centimetre, five metre ninety centimetre. अब आपको इसको चेंज करना है, सेंटीमीटर बनाने हैं सबके, फाइव मीटर और नाइन्टी सेंटीमीटर के। सेम इसको वही मेथड से करेंगे। सबसे पहले वही कि we know that We know that one metre equal by hundred centimetre बेटा, ठीक है। फिर आपके पास क्या है, फाइव मीटर नाइन्टी सेंटीमीटर, ठीक है बेटा। तो हम क्या करेंगे, पहले देखो इसको ऐसे ब्रैकेट में लिखेंगे फाइव इंटू किससे मल्टीप्लाई करना है, हंड्रेड से, ठीक है बेटा। और यहाँ पे क्या बन जाएंगे ये सी एम, और प्लस में हमारे पास क्या है नाइन्टी, इसको प्लस कर देते हैं, यहाँ पे प्लस का साइन लगा देते हैं और यहाँ पे भी लिखते हैं नाइन्टी सेंटीमीटर, क्योंकि नाइन्टी सेंटीमीटर उसने आपको पहले से दे रखे हैं। अब जो हमने फाइव मीटर के पहले क्या बनाने हैं, सेंटीमीटर बनाने हैं, तो हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, तो फाइव को हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा फाइव हंड्रेड सेंटीमीटर, ठीक है बेटा। उसके बाद हमारे पास है नाइन्टी सेंटीमीटर, हमारे को उसने ऑलरेडी पहले ही दे रखे हैं, तो ये नाइन्टी सेंटीमीटर इसमें हम क्या करेंगे, प्लस कर देंगे। आप नाइन फाइव हंड्रेड में नाइन्टी को प्लस करेंगे, देखिए मैं आपको यहाँ सिंपल करके दिखाती हूँ, फाइव हंड्रेड सेंटीमीटर और नाइन्टी सेंटीमीटर, इसको हमने क्या करना है, प्लस करना है, तो प्लस करेंगे ज़ीरो नाइन एंड फाइव हो गया, तो ये आपका आ गया फाइव हंड्रेड नाइन्टी सेंटीमीटर, ठीक है बेटा। तो जस्ट इक्वल के नीचे इक्वल का साइन आएगा, इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे, और ये आपके बन जाएंगे फाइव हंड्रेड नाइन्टी सेंटीमीटर, और ये आपका आंसर आ जाएगा फाइव हंड्रेड नाइन्टी सेंटीमीटर, ठीक है बेटा। ये तो आपका एक मेथड हो गया क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का और क्वेश्चन नंबर टू का। अब question number three, question number three में बेटा आपको चेंज इनटू मीटर्स करना है। क्या करना है, चेंज इनटू मीटर्स। पहले हमने जो क्या था क्वेश्चन नंबर वन में कराया था कि मीटर को आपने सेंटीमीटर में चेंज करना है, ये करना सिखाया था। अब मैं आपको मीटर को सेंटीमीटर में चेंज करना बता रही हूँ। यहाँ सेंटीमीटर दे रखे हैं आपको फोर हंड्रेड, सॉरी बेटा फोर हंड्रेड सेंटीमीटर दे रखे हैं। अब आपको इसको चेंज करना है मीटर में, ठीक है। तो आप देखिए जब हम सेंटीमीटर के मीटर बनाते हैं, सेंटीमीटर के मीटर बनाते हैं तो क्या करते हैं हम, to change centimetre into metre, यानी कि जब हम सेंटीमीटर को चेंज करते हैं मीटर में तो हम उसको क्या करते हैं, डिवाइड कर देते हैं। पहले हमने क्या किया था, मल्टीप्लाई किया था, और अब हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, ठीक है बेटा। तो अब इसको डिवाइड करना है, देखिए we know that वही सेम आएगा यहाँ पे भी प्रोसीजर, बेशक आप लिखिए we know that One metre equal by hundred centimetre ठीक है बेटा? उसके बाद हमने अब क्या करना है, इसको डिवाइड करना है। क्या करना है? डिवाइड करना है। तो डिवाइड के लिए आप देखिए क्या करेंगे हम। हम क्या करेंगे बेटा, यहाँ पे लिखेंगे 400 centimetre divided by hundred ठीक है बेटा? तो इसको बेटा अब आपको डिवाइड करना है, डिवाइड कर लेंगे तो आप सिंपल मेथड से ही हो जाएगा। ऐसे ही देख लीजिए 400 को आपने डिवाइड करना है 100 से। 100 के टेबल में 400 कब आता है? फोर टाइम पे ही आता है। आपका 100 का टेबल लिखेंगे जैसे हंड्रेड वन जा हंड्रेड, हंड्रेड टू जा टू हंड्रेड, हंड्रेड थ्री जा थ्री हंड्रेड, हंड्रेड फोर जा फोर हंड्रेड, यानी कि हंड्रेड के टेबल में फोर हंड्रेड है जो कब आता है? फोर टाइम पे आता है। और जब इसके नीचे फोर हंड्रेड हम लिख दिया, माइनस का sign, zero minus zero zero, zero minus zero zero, four minus four zero, यानी कि योर आंसर इज फोर. आपका जो आंसर आया है वो कितना आया? फोर आया है। तो इसको हम क्या करेंगे, आपका आंसर कितना आया? फोर। और ये आपके किसमें कन्वर्ट हो गए? मीटर में कन्वर्ट हो गए। किसमें कन्वर्ट हो गए? मीटर में कन्वर्ट हो गए। तो हम यहाँ पे लिखेंगे फोर मीटर। ठीक है बेटा, इस मेथड से आपको ये करना है। ओके बेटा, और उसके बाद जो आपका क्वेश्चन है नेक्स्ट।